हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज की इस क्लास में हम exercise 6.3 उसके कुछ क्वेश्चंस को हल करेंगे। ये एक्सरसाइज बेसिकली इस प्रॉपर्टी पर आधारित है कि एक ट्रायंगल के तीनों एंगल का जोड़ 180 डिग्री होता है। तो पहला क्वेश्चन वन है, उसके छह पार्ट हैं, वो मैं छह पार्ट में से एक पार्ट आप करके करके आपको बताऊंगा। बाकी पार्ट जो है आपने खुद अटेम्प्ट करने हैं और खुद उनको हल करने का प्रयास करना है। तो क्या क्वेश्चन है? Find the value of unknown angle x. ये एक एंगल x है, इनफैक्ट इसके दो एंगल अननोन है, x और 2x। और ये क्या चीज है? ये मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, ये सिंबल होता है राइट एंगल का, अर्थात ये 90 डिग्री का एंगल है। ठीक है, ये 90 डिग्री का एंगल है। तो हमारी जो प्रॉपर्टी है उसमें क्या होता है, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल को हम जोड़ेंगे तो उसका जो सम होगा 180 डिग्री होगा। तो एंगल ए यहां पर है 2x, बी है x और ये है 90 डिग्री। ये कैसे पता लगा? इस सिंबल से, इज इक्वल टू 180 डिग्री। तो अभी क्या करेंगे हम, ऐड कर देंगे x और x2 हो जाएगा 3x, क्योंकि ये 2x है ये x है, जितनी इसकी वैल्यू उससे दुगनी वैल्यू उसकी है, plus 90 degree is equal to 180 degree. अब 90 को राइट साइड राइट साइड पे ले जाएंगे, तो जब राइट साइड पे ले जाएंगे तो नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि इक्वेशन में जब हम एक साइड से दूसरी साइड ले जाते हैं तो जो ऐड होता है वो माइनस हो जाता है। इसका क्या मतलब है, 3x is equal to 90 degree, 80 में से 90 घटाया 90 डिग्री। अब ये 3x है तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड को 3 से डिवाइड करेंगे। Will divide both sides by 3। 3x को 3 से डिवाइड किया और 90 को 3 से डिवाइड किया। ये भी आपको सिखा रखा है कि इक्वेशन में आप ऐसा किया जा सकता है। तो x is equal to 30 degree, 3x को 3 से डिवाइड किया x, 90 को 3 से डिवाइड किया 30। ओके, तो अगर ये एंगल जो B है, एंगल B हो गया 30 डिग्री और एंगल A जो है वो क्या है 2x, अर्थात इसका दुगना 60 डिग्री।
तो अगर ये 60 है, ये 60 है, ये 30 है, 90, तीनों को ऐड करेंगे 180 हो गया। वेरी सिंपल। सी तो हमको पता ही है, हमने ये ढूंढने थे एंगल। ओके, अब इसका क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं, उसका भी एक पार्ट मैं करके आपको बताऊंगा, बाकी पार्ट आप खुद करेंगे। ओके, पार्ट 2 में क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहता है, find the value of unknown angle X and Y in the following diagrams. उन्होंने डायग्राम बना रखी है, यहाँ भी 6 डायग्राम्स हैं, उसमें 2 एंगल हैं और दोनों एंगल आपको ढूंढने हैं। एक मैं करके बताता हूं आपको डायग्राम 5 वाला। 5 में क्या डायग्राम बनाई उन्होंने, ऐसे, ये एंगल है x, ये एंगल है x और ये एंगल है y और ये है 90 डिग्री। तो हमें x भी ढूंढना है और y भी ढूंढना है, ठीक है। तो अभी आपको ध्यान होगा एक वीडियो में हमने देखा था कि अगर दो लाइन सेगमेंट एक दूसरे को एक जगह काटते हैं तो बन जाता है इंटरसेक्टिंग लाइंस। तो they are intersecting lines here, ये इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं। तो इंटरसेक्टिंग लाइंस में क्या होता है, वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर होते हैं। So y is equal to 90 degree. Why? Because vertically opposite angles are equal. ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं, दो लाइनें एक दूसरे को काट रही हैं, ये एंगल इसके बराबर है, ये एंगल इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। तो ये 90 है तो ये भी 90 हो गया, ठीक है। अब ये हमें पता लग गया 90 है और ये x है, तो अभी हमें बत-, मालूम है कि तीनों एंगल का जोड़ 180 होता है। एक एंगल है x, दूसरा भी x है, अब तीसरा 90 डिग्री हो गया ये वाला, और तीनों का जोड़ कितना होगा 180 डिग्री। बिकॉज इसका क्या लिखेंगे, sum of three angles of a triangle is equal to 180 degree. ये आपको ना इसमें लिखना पड़ता है एग्जाम में, तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं, बहुत सिंपल है। x प्लस एक्स हो जाएगा टू एक्स, और 90 को हम उस साइड ले आएंगे, वो जब उस साइड लाएंगे जैसे यहाँ पर उस साइड लाए थे वो माइनस हो जाएगा। तो इसका क्या मतलब है, two x is equal to ninety degree. उसका क्या मतलब हुआ, दोनों को 2 से डिवाइड करेंगे क्यों दो से डिवाइड करेंगे? क्योंकि टू एक्स है और हमें एक्स की वैल्यू ढूंढनी है। तो इसका क्या आंसर होगा? टू एक्स को जब टू से डिवाइड किया बना एक्स, और 90 को टू से डिवाइड किया तो बना 45 डिग्री। तो इसमें क्या आंसर निकला? X is equal to 45 degree. दूसरा एंगल भी 45 डिग्री है और तीसरा एंगल जो है y वो 90 डिग्री है। तो ये ट्रायंगल के तीन एंगल बने 45, 45 और 90 डिग्री। ठीक है, ऐसे ही बाकी क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करिए। अटेम्प्ट खुद करना पड़ेगा ताकि आपको समझ आए कि हम इस इन प्रॉपर्टीज जो होती हैं, जो हमने सीखी हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल की या parallel line being intersected by a transversal, वो सब चीज़ें कभी-कभी आपको यूज़ करनी पड़ सकती हैं जो पिछले चैप्टर्स में आपने सीखा था। और इसमें क्या सीखा था हमने इस, इस, इस टॉपिक में कि sum of three angles of a triangle is equal to 180। कोई भी ट्रायंगल हो, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल हो, एक्यूट एंगल ट्रायंगल हो या राइट एंगल ट्रायंगल हो, तीनों एंगल्स का जोड़ हमेशा 180 होगा। उस प्रॉपर्टी को यूज करके हमने दोनों क्वेश्चंस में हल किया है। इसमें हमने एक और प्रॉपर्टी यूज की थी, वो है vertically opposite angles are equal. तो बाकी बाकी जो हैं क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करिए। अगर किसी क्वेश्चन में आपको दिक्कत आती है तो मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको वो क्वेश्चन करके समझाऊंगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, इसे आप लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.